स्वागत है हकीम साथ बहुत धन्यवाद आपको अगर हम निरोगी भी है अगर हम कोई परेशानी भी नहीं है क्या तब भी हम उन रौ माटीरियल का इस्तमाल कर सकते हैं जो बेहत कीम्ती होते हैं जो आप उनको को बताते हैं चाहे हो गॉण सीया हो गॉण लोवय का सिरकह का हो जैचुन नमक या पिर कॉलाज को नमक इन तमाम राव माटीयाल करें साहे अधेकि कुछ nuestras 예쁜 सी हैं कि यह रोक के आने खुड रोक जैशे मैं अक्सर कहता हूँ कि जैटून का सिर्का एक ऐसा सिर्का है जो चालिस साल के बाद लेना चाहिए वैसे तो पहले भी ले सकते लेकिन चालिस साल के बाद अगर लेंगे तो चालिस साल के बाद चार या पांच रोग हमारे अंदर आने का अंदेशा होता ही है और उस में से कौन सा रोग आएगा यह नहीं पता एक हमारा कॉलिस्टॉल बढ़ने लगता है हर किसी का, चाहे वो डॉक्टर हो, हकीम हो कोई भी हो, उसका कॉलिस्टॉल बढ़ने लगता है यानि खूल की वो जिद्धी चर्बी जो हमें नुकसान देती है, उसे कॉलिस्टॉल कहते हैं, अब ये बढ़ता है, तो हमें ब्लेड पेशर बढ़ता है, क्योंकि जब खूल गाड़ा हो जाता है, तो दिल को उसको फैकने में बड़ी परिशानी होती है, इसलिए ब्लेड प भजने लगी, तो हार्ट ब्लॉकिज हो सकता है, फिर एक और खत्रा है कि डाइबटीज भी इस उबर के बाद आती है, लीवर पाब्लम आती है, पेट की पाब्लम आती है, इंफेक्शन की पाब्लम आती है, किड्नी की पाब्लम आती है, तो इन सब बीमारियों से आप सुर रोग भूख रहुआ है तो दो बार रोग नहीं हुआ है तो एक बार ले अब और हम रोग मुख्त जिंदगी गुजार सके हैं सुरेश देवी जी है हरियाना से स्वागत है आपका हम जी नमस्कार जी नमस्कार अकिन जी नमस्कार जैहिंद आदाव जैहिंग सर मेरे तीन सवाल है जैसे मेरी बैन की बैटी है उसकी आइट कम है वो 15 साल की है और दूसरा स्वाल है मेरा पाथ साल से वजन बढ़ गया है मैं नींद की दवाईया लेती हूं उनके बाद मेरा वजन बढ़ गया है और तीसरा स्वाल है कि मेरी टूबेब लोग हो रही है जैसे हम टैस्टूब करवाना चाहते हैं उनके लिए कोई उपाए हो तो बताओ दोनों टूबेबंद हैं आपके उम्र क्या है मेरे 47 साल है ठीक है मेरे मेरे पास दो बेटी है ठीक ठीक है हो दिखिए पहला सवाल क्या है पहला सवाल है किनकी बच्ची है 15 साल की हाइट कम है अभी कूझ जाईश हो सकती है उसमें गौन्द मौरिंगा सफेद असली है नकली बहुत मिले हैं एक गिर रोजाना पानी में दूद में ये नारियल पानी मिलाकर रोजाना एक बार दें सफेद गौन मौरिंगा इन अकली बहुत मिलता है असली लेने की जिम्मेदारी आपने और बच्ची को फाइदा मुम्किन है दूसरा सवाल इनका खुद का सवाल है कि इनका वेट बढ़ गया है और इन्हें लगता है कि नीन की दवाईया लेने से और ट्यूब ब्लॉक है इनकी दोनों तो देखे एक एक दवा बता रहा हूं ये तीनों को आपके रोगों में फाइदा करेगी आपकी नीन की गोली भी छूट सकती है वजन भी कम हो सकता है और ट्यूब भी खुलना मुम की नहीं देखे दवा एक है लेकिन काम बहुत कारिया बहुत करती है अलो वीरा का सिर्का सिर्का विनेगर अलो वीरा का विनेगर तीन चमच या चार चमच चोटे चाय के चमच एक गिलास पानी में डाले एक चुटकी में जितना खाने का सोड़ा है वो उसमें डाले मिक्स करें और रात के समय जब भी आपका सोने का समय हो सोने का समय हो तो उस वक्त पी कर सो जाय करें यह तीनों काम आपके लिए यह करते हैं आप वरोसा रखें कि अगर आपने असली चीज़े ली तो आपको फाइदा ममकिन है दोई सवाल थे हकीम साब चलिए से के साथ अगले कॉ नमस्ते मेडम जी नमस्कार अधिम जी को आदाप आदाप साथ जाहिन ब्रहाम सिंग जी कही है क्या सवाई एक दिन पहले बात हुई थी लेकिन बात हमरी बीच में कटगी लाश्ट टाइम पर फोन मिला तो बात पूरी नहीं हो पाई थी अच्छा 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 अच तो कम जाधा तो नहीं होए अभी अभी वैसे ही और यह अभी वैसे ही है ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा मेरी बात सुनिये आज टाइम है हमें अफसोस था कि आपसे बात पूरा जवाब नहीं दे सके कभी कभी ये भी मजबूरी होती है ये टेलीविजन वाले जो है ना बड़े ऐसे होते हैं फौरन ही वक्त पर ही इने सब कुछ चाहिए मेरे दिल था कि मैं आपके जवाब दो और वहगवान ने मेरे सुन ली कौन से आपने शुरू कर दिया ये पांट साथ दिन बाद फाइदा शुरू करता है आप ये देखें कि दो परसेंट लोगों का दर्थ बढ़ता है और फिर कम होता है और नाइंटी एट परसेंट लोगों का द होने लगा वजन नहीं उठाएं बिल्कुल भी वेस्टन ट्वालेट इस्तमाल करें कुर्सी वाला से उचा लए और जो नीन नहीं आती उसके लिए आप रात के समय जब सोने का वक्त हो जाता है जो हर आदमी का अलग वक्त होता है तो उस वक्त आप तीन या चार चमच जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का एक ग्लास पानी मिला कर पी के सोया करें और खुब भगवान से मदद मांगते हैं फाइदा भगवान करता है नाम मेरा होता है वजन न उठाएं मेहनत न करें कुछ दिन इलाज के दौरान और वेस्टन टॉयलेट इस्तमाल करें आपको फाइदा मुमकिन है तो ब्रहम जी आपको फाइदा जरूर हो जाएगा देखिए आपकी दुबा लुग मुक्त बनाएए दर्श को अगर आप लोग की कॉल कारेकरम में नहीं लग पाती है तो आप हमारे हेल्प लाइन नंबर पे भी बात कर सकते हैं आईए बात अगले कॉलर से पंजाब से हैं लता जी स्वागत है आपका नमस्कार मेडम जी नमस्कार नमस्कार ही कि उसके ना सर में फ्रांट फ्रांट में दर्द होता है साइड में दर्द होता है मत्थे की साइड में दर्द होता है आपको के उपर और फ्रांट फ्रांट में दर्द होता है 15 दिन से हो रहा है दर्द ठीक है नजला वगरा हुआ था अभी कुछ नजला खांसी जो देगी नजला खांसी कुछ हुआ हो आपको अभी महीना पंदर दिन के अंदर तो नजले की ऐलर्जी की दवा जो होती है उससे वो जम जाता है कफ जम जाता है तो अगर ऐसा हुआ हो तो कफ निकालने की दवा लें और एक एकसरसाइज बताता हूं वो लें तीन तीन मिनट तो एकसरसाइज बताता हूं ऐसा बैठें मेरी तरह और यह यह एकसरसाइज आपको तीन मिनट रोज करनी है तीन मिनट थी मिनट से एक साथ कोई नहीं कर पाता तो एक-एक मिनट करके तीन बार में करें पूरे दिन में एक तो यह और एक ऐसे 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 पूरी दोर से कि यह थोड़ी मेरी यहां तक आ जाती है आपकी नहीं आएगी जैसी आने लगएगी तो आपकी जो फ्रेंड है वो ठीक होना मुंकिन है सुल्तानपूर से हैं नीरा जो स्वागत है आपका हालो जी माडम नमस्कार जी नमस्कार मेरे दो सवाल है असीन साथ से जी मेरी यह जब 25 वाज मुझे एक महने से पेशाब में दिख रहे जलन हो रहे और मेरा दूसरा सवाल है मेरी वाइच को 5-6 महने से पंजों से ऊपर उपने से नीचे तोयलिंग दाती है उनकी उम्र क्या है उनकी उमर है 35 एल ठीक है जी पेशाब में इंफेक्शन अक्सर हो जाते मर्दों को भी और औरतों को भी और एक आता है नमक जैतून ये एक नमक जैसा ही दिखने वाला पदार्त है जो इसे रसाइन भी कह सकते हैं जैतून का रसाइन इस ये नमकी नहीं होता इसकी पहचान ये नमकी नहीं होता मैं इसलिए बता रहा हूं कि नमक जैसा बिल्कुल दिखता है लेकिन नमकी नहीं होता ताकि आप नकली न ले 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 इसका एक या दो चुटकी, एक गिलास पानी में डालें, मिक्स करें और पी लिया करें, आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है, पेशाब हो, परिशानी हो, इन्फेक्शन हो, जलन हो, पेट में गैस हो, कब्स हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, बहुत सारे रोगों का गैस वैस का सबका करें और आपकी पत्नी के लिए देखी गौन सियाह आता एक और मैं बड़ा फिकर मन्द हूँ कि ये अब नकली बहुत मिलने लगाए असली आप हासिल करें और आदा आदा ग्राम सुबह शाम किलाएं सुबह नाचते के बाद आदा तु खाने के बाद रूस से दे पानी से देखें जैसे भी चाहें खाने के बाद देखें सिर्फ आदा अदा ग्राम ये बहुत तेज होता इससे जादा लेना मना है और वेस्टर्न टॉयलेट आपकी पत्नी के लिए जरूरी है ये कुर्सी वाला शोचाले ये बहुत जरूरी दवा से भी ज़्यादा जरूरी है और कुछ दिन मेहनत ना करें वज़र ना उठाएं तो लगी ये अगर असली मिल गया लखली बहुत मिलता है तो पंद्रह सोला रूपे रोस का इलाज है आधा ग्राम सुबदे आधा ग्राम शाम नाचते औ खाने के बाद पांच-साथ दिन के बाद फाइदा शुरू करता है और सो ग्राम भी किसी को असली बिल गया तो फाइदा होना मुम्किन है जी दिल्ली से हैं दयावती जी स्वागत है आपका नमस्के मैं जी नमस्कार नमस्कार वाईताव जैहिन आदाव कहिए बहन क्या हा है ठीक है वाईताव वाईताव यह बताओ यह गोंद सिया गोंद मुरिंगा और जत उनका सिरका यह हम कितने दिन तक रख सकते हैं अगर में खराब तो नहीं होता यह जी दो साल तो नहीं होता कुछ भी और मौस्चर से जरा बचा के रखते हैं यह बहुत गर्मी से यह बह साल यह है बाईसाब बच्ते हैं बेटा है बतीस साल का बेटी है तो ए उनका सिरका और अधरिकलत कर यह बना खेसके हैं ना एक काई मी हा लेशकते है ठीक रहेंगे जैसे बलोकी जिना होएगी तो अभी तो ठीवे ऐसे तो ठीक हैं पर ले सकते हैं ना मतलब को डफारें मुवाथते तो नहीं हो जाँगे गर्मी से ना ना ये तो महाँ से होंगे भी तो भी खतम हो जाते हैं इससे ये अजीब और गरीब है मेरा थे साल का भाई साव उसको ये जतून का नमक दे सकते हैं उसके पेट में कभी कभी गयात बन जाती है आधी चुटकी दे सकते हैं बस आधी चुटकी अच्छा हाँ ठीक है और दिन में एक बार या दो बार बस आधी चुटकी बच्चों की खुराक होती है चवनिए ऊसर बच्चों कटे बच्चों को देते हैं जो 12 से कम के हूँ और आपको कॉल करने से हमारा प्रोगाम भी बन जाता है आपको हमारे वीवर जानने लगे सब लाखों और आपका फोन नहीं आता तो ये त्यागी जी भी आप पूछते हैं आज फोन नहीं आया दियावती जी तुम्हारी बेहन का उन्हें पता ही नहीं आपका हमारा रिष्टे का दिखिए हमारे अलावा ये भी आपसे महबत करने लगे त्यागी जी और इनके लिए भी थोड़ा दूआ किया करिये और कोई सवाल नहीं जब आप तक मेरे सारे निसके पहुंच दिया जिस दिन तो उस हिलाके में तो आप ही प्रैक्टिस करना हमारा तो रिटार्मेंट हो जाएगा और आपके हां लोग चक्कर लगाएंगे लेकिन अच्छी बात दियेगा आपको असली नकली की पहचान हो गई आप तो द कामदारों को भी असली चीज बता सकते चाहे वो वेद नहीं है लेकिन सीख तो लिया इतना और मुझे बड़ा अच्छा लगता जब आप फोन करते हैं बहुत शुक्रिया आपको फोन करने को